हेलो, मैं डॉक्टर के के मिश्रा आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल AAR CLASSES पर स्वागत करता हूं। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम वाक्य भेद की बात करें जो कि पिछले वीडियो ट्यूटोरियल में किया गया था। आ, इसमें हम कुछ आगे और अवयवों की बात करेंगे वाक्य भेद के। जैसा कि पिछले वीडियो ट्यूटोरियल में हमने सरल वाक्य, संयुक्त या मिश्र वाक्य की बात की थी, आइए इसमें हम विस्तृत रूप से और आगे की बातों को जाने जानेंगे। आश्रित उपवाक्य, आश्रित या गौण उपवाक्यों के तीन भेद होते हैं: संज्ञा, विशेषण, क्रिया विशेषण उपवाक्य। संज्ञा उपवाक्य, किसी उपवाक्य में जो आश्रित उपवाक्य मुख्य उपवाक्य संज्ञा के स्थान पर आते हैं उन्हें संज्ञा उपवाक्य कहते हैं। जैसे केवट ने कहा कि बिना पांव धोए आपको नाव पर नहीं चढ़ाऊंगा। मैं जानता था कि सुमन अवश्य आएगी। अध्यापक ने कहा कि अपने आसपास सफाई रखो। इन उपवाक्यों में प्रयुक्त उपवाक्य बिना पांव धोए आपको नाव पर नहीं चढ़ाऊंगा, सुमन अवश्य आएगी, अपने आसपास सफाई रखो, ये संज्ञा वाक्य है। अन्य उदाहरण, अब छात्र समझ गए हैं कि आठवीं तक उन्हें कोई फेल नहीं कर सकता है। माली ने बच्चों को समझाया फूल तोड़ना मना है। फल वाले ने कहा कि मैं ताजे फल ही बेचता हूं। तो ये जो भी बात के हैं कि आठवीं में कोई फेल नहीं कर सकता, फूल तोड़ना मना है, मैं ताजे फल ही बेचता हूं, ये उपवाक्य संज्ञा उपवाक्य के क्रम में। संज्ञा उपवाक्यों की पहचान करके इनके आरंभ में लगे की को देखकर पहचान की जा सकती है। वाक्य की के द्वारा मुख्य प्रधान उपवाक्य से जुड़े रहते। की का प्रयोग उस दशा में नहीं होता जब संज्ञा उपवाक्य प्रधान उपवाक्य से पहले आ जाए या कभी-कभी की का लोप कर दिया जाए। तुम मेरी मदद करोगे मुझे पता था। अब यहाँ की का लोप है। वह त्यागपत्र नहीं देता, उसने घर वालों को बता दिया था। मोहन को पता था गौरव आने वालों में नहीं है। मरीज को लगने लगा अब वह ठीक हो जाएगा। इन वाक्यों में उपवाक्य पहले की का लोप है। विशेष उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य मुख्य उपवाक्य में प्रयुक्त संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, उन्हें विशेषण उपवाक्य कहते हैं। जैसे ईश्वर उनकी मदद करता है जो अपनी मदद स्वयं करते हैं। विपत्ति का सामना वही कर पाते हैं जो धैर्य बनाए रखते हैं। जो दवाएं तुमने मुझे कल दी थी वह नकली हैं। जिस मरीज का ऑपरेशन हुआ था वह अब चलने लगा। विशेषण उपवाक्य की पहचान विशेषण उपवाक्य जो, जिसे, जिसने, जिन्होंने, जिस, जिसको आदि जो को के विभिन्न रूपों से शुरू होते हैं। जो फल तुम लाए थे वह बहुत मीठे हैं। जिस छात्र ने सबसे परिश्रम किया था वही प्रथम आया है। जिन्होंने दुखियों की मदद की उनका नाम अमर हो गया। ये विशेषण उपवाक्य है। क्रिया विशेषण उपवाक्य। प्रधान उपवाक्य क्रिया की विशेषता बताने वाले आश्रित उपवाक्यों को क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। जब मैं जागता हूँ तब टहलने लग जाता हूँ। जैसे ही अलार्म बजा वैसे ही वह उठ बैठ गया, उठ बैठा। जहाँ सफ़ाई, साफ़ सफ़ाई होती है वहाँ ईश्वर का वास होता है। क्रिया विशेषण उपवाक्य के भेद। क्रिया विशेषण उपवाक्य मुख्य उपवाक्य क्रिया का काल, रीति, स्थान, निर्माण, कार्य का कारण आदि का बोध कराते हैं। जैसे कालवाचक उपवाक्य, जब सूरज उगता है तब अंधेरा दूर हो जाता है। जैसे ही मैं विद्यालय पहुँचा वैसे ही वर्षा होने लगी। ज्यों ही वर्षा हुई शुरू हुई मोर नाचने लगे। रीतिवाचक, जैसा सचिन तेंदुलकर बल्लेबाजी करते थे वैसा दूसरा नहीं। जिस तरह गुरु ने समझाया था शिष्य उसी तरह का आचरण किया। जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे मंजिल निकट आती जाएगी। ये रीतिवाचक स्थानवाचक उपवाक्य। जहाँ आग होती है वहाँ धुआँ होता है। जहाँ संत निवास करते हैं वह स्थान स्वर्ग होता है। जहाँ जहाँ सरदार पटेल गए उनका भव्य स्वागत हुआ। परिमाणवाचक, जितनी ही वर्षा होगी उतनी ही अच्छी फ़सल होगी। जितना पचा सको उतना ही खाओ। जितनी बर्फ़ पड़ेगी सर्दी उतनी ही बढ़ती जाएगी। परिणामवाचक, तुमने मन लगाकर पढ़ाई की होती तो यह दिन न देखना पड़ता। वह आज इसलिए विद्यालय जाएगा क्योंकि आज पैसे बटेंगे। यदि कबूतर लालच ना करते तो जाल में ना फंसते। क्रिया विशेषण उपवाक्य की पहचान जब, जैसा, जहाँ, ज्यों ज्यों आदि शुरू में देखकर की जाती है। वाक्य रचना अंतरण या रूपांतरण, किसी वाक्य से दूसरे वाक्य में इस तरह बदलना कि उसका मूल भाव अपरिवर्तित रहे, वाक्य रूप रचनांतरण या रूपांतरण कहता है। वाक्य रूपांतरण के अंतर्गत सरल वाक्यों को संयुक्त और मिश्र में, संयुक्त सर वालों को वाक्यों को सरल और मिश्र वाक्य में तथा मिश्र वाक्य को सरल और संयुक्त वाक्य में बदलना। जैसे धमाका होते ही लोग घरों से बाहर निकल आए, सरल वाक्य। धमाका हुआ और लोग घरों से बाहर निकल आए, ये भी सरल वाक्य। जैसा ही धमाका हुआ लोग घरों से बाहर निकल आए, मिश्र वाक्य।
पका आम देखते ही बच्चे के मुंह में पानी आ गया, सरल वाक्य। बच्चे ने पका आम देखा और उसके मुंह में पानी आ गया, संयुक्त वाक्य। जैसे ही बच्चे ने पका आम देखा उसके मुंह में पानी आ गया, मिश्र वाक्य। सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य में बदलना। सरल वाक्यों को संयुक्त वाक्य बनाते समय उन्हें इस तरह से दो भागों में बांटते हैं कि दो क्रियाएं बन सकें। जैसे हम फिल्म देखने के लिए सिनेमा घर गए, हमें फिल्म देखनी थी इसलिए सिनेमा घर गए। उसे रिपोर्ट लिखवाने थाने जाना था, उसे रिपोर्ट लिखवाना है इसलिए थाने जाएगा। मैं पूजा करने मंदिर गया, मुझे पूजा करनी थी अतः मंदिर गया। पारिश्रमिक पाते ही कलाकार चला गया, कलाकार को पारिश्रमिक मिला और वह चला गया। तो ये इत्यादि शब्द हैं जिनको कि हम देखकर समझ सकते हैं। और इस तरीके से जो भी अभी ऊपर वाक्य संयुक्त से सरल इत्यादि हमने देखे, आपको जरूर समझ में आया होगा और इसको हम समझ सकते हैं। अगर इस पर आधारित क्वेश्चन किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में आते हैं तो आप इसको बड़े आसानी से कर लेंगे। यदि हमारा वीडियो ट्यूटोरियल आपको पसंद आया हो, आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Very much. Have a nice time. Best of luck.